विजियो में बेकेना नॉट जरी हापी दो से तालिस लोग ठीक हो चुके हैं एक हजार नौसो एक्यासी लोगों की मौत हो गई है तो कुल मामले आपको हमने बताया कि देखे उनसट हजार के पार हो चुका है आपको हम राज्जिवार अगर हम बताये देखे सबसे पहला राज्जिवार अभी भी महराश्ट बना हुआ है जहां पर सबसे ज़ादा मामले सामने आए है 20,228 मामले यहां सामने आए है आपको बता देखी 789 लोगों की मौत हो गई है और नए मरीज 1165 यहां पर सामने आए है तुसरा राज्जी यहां गुजरात है जहां पर 7796 केसे सामने आए है 472 लोगों की अब तक यहां पर मौत हो गई है और जो नए केसे जाए है वो 394 है वहीं अगर हम दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में 6542 केसे जानी के संक्रमित जो है वो सामने आए है अब तक 78 लोगों की यहां पर मौत हो गई है और 224 लोग जो है वो यहां पर नए मरीज सामने आए है अब आपको राजिस्थान की अगर हम बात बताएं तो राजिस्थान में 3655 संक्रमित यहां पर है मौत हुई है प्रश्रमंगाल की बात करें तो यहाँ पर 1786 केसे सामने आए हैं 171 लोगों की मौत हो गई है पंजाब की बात करें तो 1772 केसे सामने आए है वहीं तमिलाडू में 6535 केसे सामने आए है चलिए और अब बात करते हैं विदेशों में फसे भारतियों के वापस लोटने के जहा पिछले 24 गंटे में 800 से जादा भारतियों की वतन वापसी हुई है लोकडाउन के बीच ये सभी लोग विदेशों में फसे हुए हैं वहीं 698 लोगों को वापस लेकर आएनस जलाश्व कुछ घंटों के बाद कुच्ची पहुँचने वाला है और उसमें शान से सफर करता भारतिय नौसेना का ये युद्ध पोत ये भव्य दिरिश मालदीव से भारत के लिए निकले आएनस जलाश्व का है कुरोना संकट की इस घड़ी में मालदीव में फसे भारतियों को लेकर वापस लोट रहा है आएनस जलाश्व इस एतिहासिक मौके पर नौसेना के पस्चिम कमान में तैनाथ जंगी जहाजों के बेड़े से लोट रहे भारतियों का शानदार स्वागत किया गया माले से 698 भारतियों को लेकर भारतिय नौसेना का युद्ध पोथ आएनस जलाश्व केरल के कोची बंदरगाह आ रहा है दूसरी तरफ वंदे भारत मिशन के तहट विदेश से लगातार भारतियों की एर इंडिया के विमान से वापसी कराई जा रही है वही कुएट से 163 यात्रियों को विशेश विमान से हैदराबाद लाए गया है शनिवार को लंदन के हीत्रो हवाई अड्रे से 329 यात्रियों के साथ निकला एर इंडिया का विमान सुबह करीब 4 बजे मुंबई पहुँचा अपनी जमीन पर पहुँचकर यात्रियों के चेहरे पर सुकून था कुछ भावुक भी थे एरपोर्ट पर शुरुवाती जाँच के बाद सभी को बसों में बैठा कर मेडिकल जाँच के लिए ले जाया गया है नियमों के मताबिक सभी यात्री अभी कॉरंटीन किया जाएंगे इससे पहले लंदन से हिंदुस्तान लोटने वाले यात्रियों की खुशे का ठिकाना नहीं था ये सभी लोग लंदन कुछ दिनों के लिए गये थे लेकिन लॉकडाउन की वज़ा से वहीं फंस गये थे शारजा से विशेश विमान 182 यात्रियों को लेकर लखनों पहुँचा एयरपोर्ट पर ही यात्रियों की थर्मल स्क्रीनिंग की गई लखनों के बाहर के यात्रियों को बस और टैक्सी से उनके जिलों में भेजा जाएगा जो लखनों के हैं उन्हें तीन होटेल में 14 दिन कॉरंटीन किया जाएगा शारजा से एयर इंडिया का पहला बिमान लखनों पहुँचा है खाड़ी के देशों में जो लोग रुके हुए थे जो फसे हुए थे उन्हें लेकर ये बिमान लखनों के टर्मिनल वन पर आया है उनकी स्क्रीनिंग से लेकर कोरोना का टेस्ट तक हुआ है और इन तमाम लोगों को कॉरंटाइन में अगले 14 दिनों तक रखा जाएगा सरकार ने इसके बारे में बता रखा है कि जो लोग लाए गए हैं उन्होंने उन्हें 14 दिन का जो कॉरंटाइन होगा उसमें पेड कॉरंटाइन की भी सुविधा होगी लेकिन ये तमाम वो लोग थे जिन्होंने अपना रेजिस्ट्रिशन कराया था और पहली बार लखनव में इस लॉकडाउन में एर इंडिया का विमान आया है वहीं शनिवार को पहली फ्लाइट ढाका से दिल्ले ऐपोर्ट पर लैंड हुई इसमें सवार सभी 129 यात्रियों को कॉरंटीन किया गया है भारत लाए जा रही सबी लोग वो हैं जो लॉकडाउन के कारण विदेश में फंस गये थे और पिछले 30-40 दिनों से भारत आने की कोशिश कर रहे थे एर इंडिया 7-13 माई तक 12 देशों के लिए 64 उरानों का संचालन करके करीब 15,000 लोगों को रेस्क्यू करने के मिशन में जुठी है 15 माई के बाद मिशन का दूसरा चरंग भी शुरू होगा लखनों से कुमार अभीशे के साथ आस तक ब्योरो मदप्रदेश में रहकर पढ़ाई कर रहा है जमो कश्मीर के रहने वाले सेक्डो चात्र को राहत की खबर मिली है करीब 458 चात्र बसों के जरिये वापस कश्मीर भीज गये भूपाल से 324, इंदौर से 59, जबलपुर से 25, उजएन से 18, सागर से 11 जब की गोलेर से 11 चात्र लॉकडाउन में फस गये थे दरसल जबो कश्मीर सरकार की तरफ से राज्जियों को उनके आ रहने वाले कश्मीरी चात्रों की जानगारी भीजी गई थी जिसके बाद इन चात्रों को वापस भीजा गया मद्रप्रदेश से निकलने से पहले सब भी चात्रों के स्क्रीनिंग भी की गई कोरोना का कहर पूरे देश के लिए बड़ा संकट बन गया है महराश्ट दिल्ली में संक्रमन का ग्राफ भागता जा रहा है प्रदान मंतरी नरेंदर मूदी और ग्रे मंतरी अमिर शाह का ग्रेह राज्य गुजराथ भी संकट के सबसे गंभीर दोर से गुजर रहा है लेकिन अब दिल्ली से गए दिगज डॉक्टर्स की टीम ने वहाँ हेल्थ टीम को कई सुझाव दिये है इसके साथ ही गुजराथ में कोरोना के खिलाफ जंग तेज हो गई है नसी लोगों ने अपनी जान गमाई है वही गुजराथ में संक्टरमीतों की संख्या साथ हजार साथ सो च्यानवे है और चार सो बहत्तर लोगों की मौत हुई है आंकडे बता रही है कि कोरोना ने गुजराथ को बड़ा चैलेंज दिया है हाला कि राज्य और केंद्र सरकार उसे मात देने की ठानली है उसी भरोसे की एक कड़ी है दिल्ली एम्स के डारेक्टर डॉक्टर रंदीब गुलेरिया और डॉक्टर मनिश सुरेजा का एहमदाबाद दौरा ये दौरा बेहत एहम है क्यूंकि शहर में कोरोना के आंकड़े 5200 के पार जा चुके हैं सूत्रों के मताबिक गुजराथ के हालात पर प्रधान मंतरी खुद नजर रखे हुए हैं ग्रे मंतरी अमित शाह भी चिंतित हैं मुख्य मंतरी विजरुपाणी ने भी ग्रे मंतरी से बात की थी और केंद्रिय टीम भेजने की गुहार लगाई थी तब ही शाह ने डौक्टर गुलेरिया को एहमदाबाद भेजा डौक्टर गुलेरिया एहमदाबाद के सिविल अस्पताल पहुँचे और कोरोना संकट पर गंभीर मंथन किया इसमें डौक्टर अन्य मेडिकल स्टाफ प्रशासनिक अधिकारी भी मौजूद थे ये बैठक बेहत एहम रही क्यूंकि एम्स डारेक्टर ने मरीजों के ट्रीटमेंट और लाइन अव एक्शन की एक-एक जानकारी ली और सुझाओ भी दिये डौक्टर गुलेरिया एस वीपी की मेडिकल टीम से भी मिले गुजरात में कोरोना से मौट की रफ़तार काफी ज्यादा है मिरतियो दर करीब 23 फिस्दी है डौक्टर गुलेरिया ने इस पर चिंता जताते हुए डौक्टरों को टीमती सुझाओ दिये फिर मुख्यमंत्री रुपाणी से मिल कर भी चर्चा की यहां पर आपने डौक्टर के साथ प्रोटोकॉल में डिसकस किया रवलनी के सट्रावचा के सायभाणी को टीम्हे रौकटरवाद प्रोटोकॉलिए प्रेट्रोकॉल्स रौकॉल्स सेट्रावज यहां के सॉखस के साथ बायब्रेटार्श फोटरोटो काल्स ही bills बेसिक को रौकटर्स एइस ही ही और जो आईग् correct गुजरात में रोजाना तेजी से संक्रमन बढ़ रहा है, राज सरकार की ये सबसे बड़ी चिंता है, वैसे सरकार उम्मीद जता रही है कि हालात जल्द सुधरेंगे गुजरात में संक्रमन के चक्र को तोड़ने के लिए सोशल डिस्टेंसिंग का कड़ाई से पालन करना ही होगा, सबसे महत पून है लोगों को वाइरस से बचने के तरीकों को लेकर जागरुप करना गुपी घांगर एहमदाबाद आज तक जोन में से एक, बंदिशों के बाद भी यहां लोग सडकों पर उतर गए थे, जब पुलिस ने उन्हें हटाना चाहा तो आरोपी पत्थर बरसाने लगे सोचिए, जो जान बचाने में जुटे हैं, उन्हीं की जान लेने पर उतर गए कुछ लोग ये उस एहमदाबाद का हाल है, जो कोरोना के भवरजाल में उलज़ा हुआ है देख लीजे, कोरोना कैसे अपने चंगुल में फसा चुका है एहमदाबाद शेहर को 6 माई को यहां 4716 कोरोना केस थे, और 297 में लोगों ने जान गवाई थी 7 माई को संक्रामितों की संख्या 4,099 हो गई, जबकि मरने वालों की संख्या 321 तक पहुँच गई अगले दिन एहमदाबाद में कुल कोरोना पिडित 5,260 हो गए और मरने वालों का आकड़ा 343 तक पहुँच गया आखिर महमारे का ये संकट बेकाबू क्यों है, एहमदाबाद ने जिस तरह से लापरवाही, अंदेखी, नासमझी देखी है उन सब ने मिलकर ये दिन देखने के लिए मजबूर कर दिया इसके शुरुवात तो दिल्ली से जमातियों के एहमदाबाद पहुचने के साथी हो गई थी उसके बाद संकट गहराता चला गया, खासकर पुराने एहमदाबाद में वो जमाति जा छुपे, अपनी बिमारी भी छुपाई, नतीजा हुआ कि वो इलाके कोरोना के होट स्पॉट बन गए अभी जमालपूर में 810 संक्रमित, 104 मौत हैं, खाड़िया इलाके में 479 बिडित हैं, 23 की मौत हुई है, बहरामपुरा में 441 बिडित और 16 मौत, दानिली मडा में 325 केस और 26 मौत, और मणी नगर में 210 लोग संक्रमित हो चुके हैं, जबकि 12 ने जान गवाई है ये तमाम इलाके पुराने एमदाबाद के हैं, और वहां कुल मामले 1300 से ज्यादा हो चुके हैं, हालाद संभालने के लिए ही अब शहर में RAF, CRPM और राज्जी पुलिस के जवानों की तैनाधी की जा चुकी है, कोरोना के सूपर स्प्रेडर पर भी शिकंजा कसा जा रहा है एमदाबाद जो की कोरोना का होट स्पोट बना हुआ है, यहां दूद और दवाई को छोड़के सारी चीजे बन कर दी गई है, उसकी प्रमुख वज़ा सूपर स्प्रेडर है, अब तक करीब 8000 जितने सूपर स्प्रेडर का टेस्ट किया गया है, तो वही उसमें से 200 जितन सूपर स्प्रेडर पॉजिटिव पाए गए है, एमदाबाद के हालात आउट अफ कंट्रोल हैं, लिहाज़ा दूद और दवा दुकानों को छोड़कर अन्य सभी दुकाने 15 मई तक बंद कर दी गई है, यह निने लिया गया है कि दूद और दवा की दुकाने, इसके और सूपर स्प्रेडर दूसरे लोगों में न पहलाएं, इस चीज़ को रोका जाएगा। उन मी भी पहले पायदान पर हैं, वैसे इस लिस्ट में राज्ज के 6 अन्य शहर भी शामिल हैं, रूपानी सरकार ने तमाम प्रभाविश शहरों को संक्रमित फ्री करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी है। तक के कारिकरम ये जंडाज तक में कबूली थी। इसमें एहमदाबाद, सूरत, वडोद्रा, अनंद, बनासकांठा, भावनगर और गांधी नगर शामिल है। इसके लावा राज्जी के 12 जिले औरेंज जोन में और अन्न जिले ग्रीन जोन में है। लेकिन पूरे गुजराद के करीब 89 फीजदी कोरोना केस सिर्फ 3 जिले एहमदाबाद, सूरत और वडोद्रा में है। एहमदाबाद में 5,260, जबकि सूरत में 824 और वडोद्रा में 465 कोरोना के मरीजों की पहचान हो चुकी है। माना जा रहे कि तेज रफदार टेस्टिंग की वज़़ा से भी कोरोना ग्राफ में तेजी से इजाफा हुआ है। रोजाना 5,000 से ज़्यादा टेस्ट हो रहे हैं, अब तक 1,5,000 से ज़्यादा जाच हो चुकी है। रुपाणी सरकार की कोशिश है कि संकट समाप्थ होना चाहिए। इसे लेकर सरकार सक्थ है। उसी के तहट 17 मई तक राजजी में शाम 7 बजे से सुबा 7 बजे तक किसी को बाहर आने की जाज़त नहीं है। लोगडाउन उलंगन रोकने के लिए ड्रोन और CCTV कैमरों की मदद ली जा रही है। सीम रुपाणी ने रोजेदारों से घर में ही रहकर इबादत करने की अभील की है। कोरोना के खिलाफ लडाई कई मोर्चों पर लड़नी पड़ रही है। इसी जंग को जीतने के लिए सीम रुपाणी ने पीएम मोदी से कई बार चिंतन मनन किया है। एमदाबाद से गोपी घंगर के साथ आज तक देरों। लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रहें आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले।